हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों 8 जुलाई, 9 जुलाई, 10 जुलाई करंट अफेयर के टॉप 10 प्रश्न हम देख के चलेंगे जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट रहने वाले हैं। इससे पहले जो हमने करंट अफेयर देखा था उसकी पीडीएफ आपको अब Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आप वहां उनकी पीडीएफ देख सकते हैं। जैसे ये वीडियो जब आप देखोगे अगले दिन आपको उसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी। और आजकल की प्रतियोगी परीक्षाओं में आप देखना करंट अफेयर के काफ़ी प्रश्न एग्जाम में बनते हैं, इसलिए आपके लिए करंट अफेयर इंपॉर्टेंट हो जाए। एक साथ आप करके चलोगे तो आपके करंट अफेयर कवर नहीं होगा, इसलिए डेली डेली जैसे मैं आपको करवाऊँ उसी तरह आप करंट अफेयर भी कवर करके चलें ताकि साथ साथ आपका करंट अफेयर भी होता रहे। तो चलिए 8 जुलाई के टॉप 10, 9 जुलाई के टॉप 10 और 10 जुलाई के टॉप 10 प्रश्न हम देख लेते हैं। 8 जुलाई के टॉप 10 प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा राजस्थान के कितने स्कूलों को ईट राइट स्कूल का दर्जा दिया है? राजस्थान की टोटल कितनी स्कूलें हैं? तो राजस्थान की टोटल 37 स्कूलों को ईट राइट का दर्जा मिला है। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। राजस्थान की कुल 37 37 स्कूल ये हैं। अगला है कि पहली राष्ट्रीय हवाई खेल नीति के अनुसार राजस्थान में हॉट एयर बैलूनिंग के लिए हवाई क्लस्टर कहाँ विकसित किया जाएगा? पुष्कर अजमेर में विकसित किया जाएगा। कहाँ किया जाएगा? पुष्कर अजमेर में किया जाएगा। देखो पुष्कर में एकमात्र ब्रह्मा मंदिर भी बना हुआ है। पुष्कर में ब्रह्मा मंदिर भी आपको ध्यान रखना है, जिसे भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग ने राष्ट्रीय महत्व का स्मारक भी घोषित किया हुआ, आपको ध्यान रखना है। अजमेर जिला, काफ़ी प्रश्न यहाँ से बनते हैं। राजस्थान का प्रथम पूर्ण साक्षर जिला कौन सा है? अजमेर ही राजस्थान का प्रथम पूर्ण साक्षर जिला है। प्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ खुला था? अजमेर में ही खुला था, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान की प्रथम सूती वस्त्र मिल की बात करेंगे, ये भी अजमेर में ही है। तो काफ़ी चीज़ें हैं। अजमेर का शुभंकर क्या है? खड़मोर यहाँ का शुभंकर है। अजमेर का शुभंकर खड़मोर आपको ध्यान रखना है। हमारे अढ़ाई दिन का झोपड़ा हो गया, अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? ये भी अजमेर में स्थित है। ख्वाजा मोइनुद्दीन की चिश्ती हो गई, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह हो गई, ये कहाँ पर है? ये भी अजमेर में ही है। तो अजमेर भी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो जिस भी ज़िले का नाम आ जाए वहाँ से संबंधित आपको डिटेल जितनी हो सके पता होनी चाहिए। एग्जाम में इन्हीं डिटेल से यहीं से प्रश्न बन जाते हैं। अगला है कि राजस्थान में किस जिले के मेडिकल कॉलेज का नाम पूर्व मुख्यमंत्री जगन्नाथ पहाड़िया के नाम पर करने का प्रस्ताव भी पारित किया गया? आपको बताना है कौन से जिले की मेडिकल कॉलेज है जहां पर बंद बरेठा अभ्यारण्य भी है, केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य है, आपको ध्यान रखना है। कहाँ की हम बात कर रहे हैं? हम भरतपुर की बात कर रहे हैं, जहाँ पर बंद बरेठा अभ्यारण्य है, जहाँ पे केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य है, जो साइबेरियन सारस के लिए प्रसिद्ध है, जहाँ पे शीत ऋतु में साइबेरियन सारस आते हैं और ये नम भूमि क्षेत्र के अंतर्गत भी आता है। राजस्थान के दो ही क्षेत्र हैं जो नम भूमि के अंदर आते हैं, एक तो सांबर झील और एक केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य। आपको ध्यान रखना है, भरतपुर सही उत्तर होगा।
जल जीवन मिशन में राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्रों में हर ज, घर जल कनेक्शन का आंकड़ा कितना पहुंच गया है? तो ये 27 लाख पहुंच गया है। कितना पहुंच गया है? 27 लाख, 27 लाख ये पहुंच गया है। अगला प्रश्न हमारा, हाल ही में राजस्थान के किस जिले में नवीन आयुर्वेद औषधालय खोलने के प्रस्ताव को मंजूरी अशोक गहलोत द्वारा दी गई है? राजस्थान का कौन सा जिला है जहां पे आयुर्वेद विश्वविद्यालय खोले जाएंगे, औषधालय खोले जाएंगे? ये राजस्थान का बीकानेर जिला है। कहाँ है? बीकानेर जिला, राजस्थान का बीकानेर जिला। जूनागढ़ का दुर्ग कहाँ है? बीकानेर में है, जिसे जमीन का जेवर भी कहते हैं। बीकानेर के महाराजा राय सिंह ने जिसका निर्माण करवाया था, आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट बीकानेर। हाल ही में राजस्थान के सभी जिलों में हेल्दी लीवर अभियान कब से शुरू हो गया है? 1 जुलाई 2022 से हेल्दी लीवर अभियान शुरू हो गया है। 1 जुलाई से सिंगल प्लास्टिक पर भी बैन लगा दिया है, प्रतिबंध लगा दिया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 1 जुलाई से। तो ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही हो जाएगा, 1 जुलाई 2022। हाल ही में किस राज्य में NTPC new renewable energy limited के द्वारा 10 gigawatt ultra mega renewable energy park power park विकसित किया जाएगा? राजस्थान द्वारा किया जाएगा, हमारे राजस्थान द्वारा किया जाएगा। जैसे ही राजस्थान नाम आ जाए आपको ध्यान रखना है, भारत के उत्तर पश्चिम में राजस्थान आता है, जिसका कुल क्षेत्रफल तीन बयालीस दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है। वर्ग मील में पूछे तो एक सौ बत्तीस एक सौ चालीस वर्ग मील है। ये भारत के क्षेत्रफल का दस पॉइंट इकतालीस प्रतिशत है। राजस्थान के बारे में ध्यान रखना है। पाकिस्तान के साथ हम अंतर्राष्ट्रीय सीमा 1070 किलोमीटर की बनाते हैं। श्रीगंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, चार जिले राजस्थान के पाकिस्तान के साथ सीमा बनाते हैं और बाकी पांच राज्य हैं जो अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं। राजस्थान के बारे में डिटेल आपको ध्यान रखनी है। हाल ही में भारतीय सेना द्वारा सुरक्षा मंथन 2022 का आयोजन राजस्थान में कहाँ किया गया है? जोधपुर में किया गया है। सन सिटी जोधपुर में किया गया है, जिसे मारवाड़ की राजधानी कहते हैं, जोधपुर में किया गया है। राव जोधा ने चौदह सौ उनसठ में चिड़िया टूक की पहाड़ी पर मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण भी करवाया था, आपको ध्यान रखना है, जिसे गढ़ चिंतामणि भी कहते हैं, मयूर ध्वजगढ़ भी जिसे कहते हैं। चौदह सौ उनसठ राव जोधा ने जोधपुर, सौ इसमें आप जोड़ दोगे पंद्रह सौ उनसठ, पंद्रह सौ उनसठ में महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर शहर बसाया था, जो गिरवा के कारण सुरक्षित है। गिरवा क्या है? उदयपुर का चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा हुआ क्षेत्र गिरवा कहलाता है। यह क्षेत्र तस्तरी नुमा है। अगला प्रश्न हम देखते हैं, निम्न में से किसे राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय कोटा का कुलपति नियुक्त किया गया है? कोटा का कुलपति कौन है? तो नीलिमा सिंह हमारे पास सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट नीलिमा सिंह हमारा सही उत्तर हो जाएगा। कोटा किस नदी के किनारे बसा हुआ है? कोटा चंबल नदी के किनारे बसा हुआ है। और अंतिम प्रश्न 8 जुलाई का, 1 अप्रैल 2021 को राज्य सरकार द्वारा जारी किए गए सतत विकास लक्ष्य 2021 2.0 के आंकड़ों में शीर्ष रैंक पर कौन सा जिला रहा है? तो शीर्ष रैंक पर हम बात करेंगे तो एसीडीजी इंडेक्स में कोटा झुंझुनू को पछाड़कर शीर्ष रैंक पर आ गया है। तो इसका उत्तर हमारा कोटा ऑप्शन बी सही हो जाएगा, कोटा इसका सही उत्तर हो जाएगा। ये हमने 8 जुलाई के टॉप 10 प्रश्न देख लिए। इसी तरह 9 जुलाई के भी टॉप 10 प्रश्न हम देख लेते हैं। देखो 10-10 प्रश्न डेली करके चलोगे आपके बर्डन नहीं आएगा ज़्यादा। 10 प्रश्न डेली कर लो, करंट अफेयर एक साथ आपके जब पढ़ने बैठोगे तब काफ़ी चीज़ें आपके कवर हो जाएंगी। राजस्थान के कितने जिलों में खाद्य प्रयोगशालाओं का गठन किया जाएगा? राजस्थान के 33 जिलों में खाद्य प्रयोगशालाओं का गठन किया जाएगा। ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा, 33 जिलों में ये गठन किया जाएगा। अगला कि राजस्थान में कार्यरत किस कंपनी को महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया? हिंदुस्तान जिंक को पुरस्कार प्रदान किया गया, आपको ध्यान रखना है। और हिंदुस्तान जिंक भारत की एकमात्र और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी एकीकृत जस्ता सीसा चांदी उत्पादक कंपनी को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर राजस्थान सरकार के महिला एवं बाल विकास विभाग ने इंदिरा महिला शक्ति प्रोत्साहन एवं सम्मान पुरस्कार से सम्मानित किया। हाल ही में राजस्थान के किस जिले में स्थित मियां का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हाल्ट किया गया है? कहाँ है ये? ये हम बात करेंगे तो बाड़मेर में स्थित है। ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा बाड़मेर। समदड़ी तहसील बाड़मेर में ये स्थित है, आपको ध्यान रखना है। जो राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनती है वो हिंदूमल कोट श्रीगंगानगर से लेकर बाकासर बाड़मेर तक जाती है, बाड़मेर तक ये सीमा लगती है, आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा बाड़मेर। I start राजस्थान के तहत किस जिले में ड्रोन एक्सपो 2022 का आयोजन किया गया था? तो जयपुर में किया गया था। ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा हमारा जयपुर, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट जयपुर। जयपुर की स्थापना 18 नवंबर 1727 को सवाई जयसिंह ने की थी। सवाई जयसिंह को जयसिंह की उपाधि औरंगजेब द्वारा दी गई थी। जयपुर को गुलाबी रंग में राम सिंह सेकंड ने रंगवाया था, 1876 में राम सिंह सेकंड ने रंगवाया था। जयपुर में ही आपको हवा महल देखने को मिलेगा जिसका निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। सभी प्रश्नों के उत्तर अलग-अलग है, कंफ्यूज आपको होना नहीं है।
अगला प्रश्न है हमारे लिए, हाल ही में राजस्थान का कौन सा जिला सरकारी अस्पताल में निःशुल्क दवा वितरण के मामले में प्रथम स्थान पर आ गया है? राजस्थान का अन्न का कटोरा, जहां पे सर्वाधिक आंधियां चलती हैं, जो राजस्थान का उत्तरी बिंदु भी है। हम बात कर रहे हैं श्री गंगानगर की। ऑप्शन हो जाएगा बी, श्री गंगानगर हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अच्छा, सर्वाधिक आंधियां अगर श्री गंगानगर में चलती हैं तो न्यूनतम आंधियां कौन से जिले में चलती हैं? न्यूनतम आंधियां झालावाड़ जिले में चलती हैं, ये भी आप ध्यान रखना। राज्य में किसानों को ब्याज मुक्त फसली ऋण उपलब्ध कराने वाले केंद्रीय सहकारी बैंकों को क्षतिपूर्ति ब्याज अनुदान के रूप में कितने करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी? 160 करोड़ रुपए की राशि दी जाएगी। ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही उत्तर हो जाएगा। 160 करोड़ रुपए की राशि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत द्वारा इनको प्रदान की जाएगी। हाल ही में राजस्थान के जयपुर में किसकी अध्यक्षता में 9 जुलाई 2022 को उत्तर क्षेत्रीय परिषद की बैठक आयोजित होगी? अमित शाह की अध्यक्षता में होगी। ऑप्शन हमारा फर्स्ट सही हो जाएगा, अमित शाह इसका सही उत्तर होगा। हाल ही में पॉल्यूशन व मौसम की जानकारी के लिए राज्य सरकार ऑटोमेटिक कंटिन्यूअस पॉल्यूशन स्टेशन स्थापित किए जाएंगे। राजस्थान में किए जाएंगे। कहाँ किए जाएंगे? विश्व के टॉप 100 स्कूलों में राजस्थान के किस स्कूल का चयन हुआ है? तो ये मांडवा स्कूल का चयन हुआ है। मांडवा उदयपुर में ये स्कूल आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही उत्तर हो जाएगा। और अंतिम प्रश्न, राजस्थान हाई कोर्ट की एकमात्र महिला न्यायाधीश सबीना को किस हाई कोर्ट में न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? राजस्थान हाई कोर्ट की एकमात्र महिला न्यायाधीश सबीना को किस हाई कोर्ट में न्यायाधीश बनाया गया आपको बताना है। हिमाचल प्रदेश में बनाया गया है। ऑप्शन बी सही हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश। तो ये 8 जुलाई 9 जुलाई करंट अफेयर के टॉप 10 प्रश्न हमने देख लिए। और इसी तरह दोस्तों 10 जुलाई करंट अफेयर के टॉप 10 प्रश्न हम देख के चलते हैं। पहला प्रश्न है कि राजस्थान के कोटा में कितने करोड़ रुपए की लागत से रिवर फ्रंट तैयार किया जा रहा है? 1000 करोड़ रुपए की लागत से किया जा रहा है। ऑप्शन फर्स्ट सही उत्तर हो जाएगा, 1000 करोड़ रुपए की लागत से, आपको ध्यान रखना है। अगला है कि हाल ही में किस जिले में पैंथर्स के संरक्षण के लिए पैंथर रेस्क्यू सेंटर स्थापित किया जाएगा? कौन से जिले में किया जाएगा? राजस्थान की झीलों की नगरी उदयपुर जिले में किया जाएगा। ऑप्शन बी उदयपुर। अगला है कि हाल ही में राजस्थान में इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए कितने चार्जिंग स्टेशन लगाए जा रहे हैं? तो हम बात करेंगे यहाँ 75 चार्जिंग स्टेशन लगाए जा रहे हैं। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। अगला कि ग्राम जल स्वच्छता समितियों के गठन में कौन सा राज्य अव्वल है, आपको बताना है। तो हम बात करेंगे इसमें हमारा राजस्थान अव्वल रहा है। ऑप्शन फर्स्ट राजस्थान इसके अंतर्गत अव्वल रहा है, आपको ध्यान रखना है।
हाल ही में राजस्थान के पूर्व राज्यपाल कल्याण सिंह की कितनी प्रतिमाएं उत्तर प्रदेश में लगाई जाएंगी? आपको बताना है कितनी टोटल प्रतिमाएं लगेंगी। तो इनकी टोटल 25 प्रतिमाएं लगेंगी, आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन बी सही होगा, 25 प्रतिमाएं इनकी लगाई जाएंगी। अगला कि हाल ही में राजस्थान में नवीन राजकीय महाविद्यालयों के संचालन हेतु राजस्थान कॉलेज एजुकेशन सोसाइटी के गठन का अनुमोदन किसने किया है? आपको बताना है। अनुमोदन किसने किया है आपको बताना है। तो हम बात करके चलेंगे, मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने किया है। ऑप्शन हमारा इसमें फर्स्ट सही उत्तर हो जाएगा, मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत इसका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में राजस्थान के विशेष योग्यजन कर्मचारियों के वाहन भत्ते को बढ़ाकर 6000 से कितने रुपए कर दिया है? सॉरी, 600 से कितने रुपए कर दिया है? तो 600 से 1200 रुपये कर दिया गया है। 600 से 1200 रुपये, ऑप्शन फर्स्ट सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में जयपुर में स्थित चौधरी चरण सिंह राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान का विलय किसमें किया जाएगा? आपको बताना है। तो हम बात करके चलेंगे, राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान का विलय होने जा रहा है और कृषि विपणन के क्षेत्र में काम कर रहा देश ही नहीं दक्षिण एशिया का एकमात्र संस्थान चौधरी चरण सिंह ही है। अब इसके विलय की हम बात करेंगे तो इसका विलय हैदराबाद स्थित राष्ट्रीय कृषि विस्तार संस्थान में करने का निर्णय लिया गया है, आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन फर्स्ट राष्ट्रीय कृषि विस्तार संस्थान हैदराबाद सही उत्तर होगा। अगला कि घोड़ा पछाड़ नदी पर हैंगिंग जैसा फ्रूट ब्रिज बनेगा, यह किस जिले में है? घोड़ा पछाड़ नदी किस जिले में है? तो राजस्थान के बूंदी जिले में है। ऑप्शन फर्स्ट राजस्थान का बूंदी जिला। और अंतिम प्रश्न हमारे पास है, राजस्थान के एथलेटिक कोच महावीर सैनी को द्रोणाचार्य अवार्ड देने की घोषणा हुई है, यह राजस्थान के किस एथलेटिक के कोच हैं आपको बताना है। तो ये राजस्थान के सुंदर सिंह गुर्जर के कोच हैं, आपको ध्यान रखना है, सुंदर सिंह गुर्जर के ये कोच हैं। तो दोस्तों 8 जुलाई, 9 जुलाई, 10 जुलाई करंट अफेयर के प्रश्न हमने देख लिए, वापस रिवाइज कर लो अच्छे से, आपके ये सारा सब कुछ याद हो जाएगा। साथ ही आप Denil Classes का टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें, काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ से मिलती रहेगी। और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, लाइक करें। Denil Classes यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लेना। इससे क्या होगा, कोई भी न्यू अपडेट आएगी वो आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।